team india का छोटा सा लाल, छोटा लाल इसलिए भी कह रहा हूं क्योंकि बहुत छोटे प्लेयर है इस टीम के अंदर और सजा धजा के इस खिलाड़ी को रखा गया है और परोसा गया देश के लिए। लेकिन जिस तरीके से ये सामने आए, बहुत मैचेस खेले, रन बरसाए, कभी कीपिंग में ध्यान नहीं दिया, बहुत बातें सुनी, कप्तान ने धर धर के सुनाया, तो आखिर में रन बनाया। नमस्कार, स्वागत है आपका next9sports में। मैं हूं आपके साथ आपका होस्ट ऋतिक और आज बात करेंगे रिषभ पंत को लेकर। दिल्ली का ये लड़का देश के लिए जब खेलता है तो एक ऐसे नाम के साथ मैचिंग होती है इस खिलाड़ी की जो वाकई में बहुत बड़ा नाम है। महेंद्र सिंह धोनी से, जो भारत के फॉर्मर कैप्टन है, उनसे इस लड़के की कंपैरिजन की जाती है कि ये कैप्टन उसका उत्तराधिकारी है जो देश के लिए दो बार वर्ल्ड कप जितवा के ला चुका है। तो कहीं ना कहीं एक प्रेशर उस खिलाड़ी पर बन जाता है, लेकिन उससे उभरने में वक्त लगता है। उस बीच में बहुत सारे तमाम क्रिकेटर्स होते हैं जो कि सपोर्ट करते हैं। इवन जो टीम के कैप्टन है वो भी कहते हैं कि उसको अकेला छोड़ दो यार, वो अपने लय में आएगा तो वो एक मैच विनर है। और आप देखिए पिछले दो वनडे मैचेस में हम सब देख रहे हैं रिषभ पंत की बल्लेबाजी कि फिक्र नहीं है इस खिलाड़ी को, ये बस आ रहे हैं, हिटिंग कर रहे हैं, रन लग रहा है, रन स्कोर बोर्ड पे चेंजेस हो रहे हैं। और देखिए 50 प्लस मारा था सेकंड ओडीआई में, फर्स्ट ओडीआई में, और दूसरे ओडीआई में की अगर मैं बात करूं तो इसमें भी उनके बल्ले से निकले थे उनतालीस रन, 39। अब आप देख सकते हैं चार छक्के तीन चौके इसमें शामिल ही है। 243 प्लस का स्ट्राइक रेट वनडे में, क्या धाकड़ तरीके की ये उछाल है इनके स्ट्राइक रेट में। इस पर आज बात करेंगे हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन जी। हम सब ने धर धर के आलोचनाएं की थी, याद होगा आपको भी, हमें भी, हमने तो बहुत प्रोग्राम्स किए और काफी देश के लोगों ने कि मत खिलाओ रिषभ पंत को, दूसरे खिलाड़ी को ले आओ, संजू को ले आओ, ये ये करो वो करो, ईशान किशन।
जी। बिल्कुल।
लेकिन कप्तान का भरोसा कि आप रहोगे भाई टीम में, आप एक फिनिशर का काम भी कर सकते हो।
जी।
अगर आपको महेंद्र सिंह धोनी का उत्तराधिकारी कहा जा रहा है तो उस चीज से जस्टिफाई आपको करना पड़ेगा, ठीक है।
बिल्कुल।
दूसरा सवाल ये आपसे ये कि जो सौरव गांगुली कहते हैं खिलाड़ी बनता है भाई नंबर वन, नंबर तीन, नंबर चार पर, तो उस पर भी भेजा विराट कोहली ने, उस वक्त नहीं चले, लेकिन ये नंबर चार के बाद उतरते हैं और साबित करते हैं।
जी।
क्या लगता है आपको आखिरी वनडे जो हम खेलने जा रहे हैं इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज का कटक में, बाराबती स्टेडियम में, क्या लगता है रिषभ पंत मीडियम यानी कि जो मिडिल ऑर्डर है उसमें धमाका करने वाले हैं?
जी। बिल्कुल। देखिए, बिल्कुल रिषभ पंत के बारे में आपने शुरुआत में जो लाइन कही कि हम लोगों ने आलोचना की, देखिए आलोचना होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसके बाद अगर आपको बुरा या भले का ज्ञान नहीं दिया जाएगा तो शायद आप उतनी बेहतर तरीके से अपने अपनी सोच नहीं बना सकते।
बिल्कुल भी नहीं।
और अगर रोहित श-, ब-, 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 पंत की बात करें तो, तो जिस तरह विराट कोहली ने उनके ऊपर यकीन किया, देखिए बिल्कुल एक कप्तान के अगर तौर पर सोचा जाए तो यकीन करना बड़ा मुश्किल है क्योंकि लगातार जहाँ आपके खिलाफ दुनिया खड़ी हो वहाँ पर आपके लिए अगर आपका कप्तान खड़ा है तो ये एक थोड़ा सा अलग हटकर चीज़ हो जाती है, कप्तान को कितना भरोसा आपके ऊपर। और देखिए अब मुझे लगता है कि वो भरोसे का समय अब आता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि जिस तरह से पंत ने दोनों ही इनिंग में यानी कि ओडीआई की अगर प-, पहले मैच की बात करें तो उनहत्तर के आसपास रन किए, दूसरे की बात करें तो उनतालीस रन बनाए उन्होंने महज सोलह गेंदों में।
हम्म। हम्म।
तो ये जो एंटरटेनिंग बैट्समैन माना जाता था उनको कि आते थे पिच पर आते धमाल कर दिया करते थे, बड़े बड़े लंबी हिटर मारा करते थे और जिस तरह से वो अपने एक ही तरह के शॉट्स पे आउट हो रहे थे, अब उन्होंने उन शॉट्स को बाउंड्री के बाहर भेजना शुरू कर दिया, यानी कि उनकी टाइमिंग बहुत बेहतर हो रही है।
जी।
तो ये एक ज़रूरी हो जाता है कि जब आपकी टाइमिंग बेहतर होती है तो कहीं ना कहीं आपके अंदर आत्मविश्वास भी आता है और फिर उसके बाद चाहे गेंदबाज कोई भी हो, फिर आप बड़े बड़े हिटर लगाते हुए नजर आते हो। तो ये rishabh pant का जो लय थी वो वापस आती हुई नजर आ रही है और साथ में ये भी बता रहा है कि मिडिल ऑर्डर में जब ज़रूरत हो रनों के अंबार लगाने की तो वहाँ पर rishabh pant नाम का तूफान खड़ा हुआ है। अगर उसको तीन चार पांच ओवर में मिल गए, उनका बल्ला अगर लय में हुआ तो वो पांच में नब्बे तक भी रन पहुंचा सकते हैं।
विराट कोहली से एक बार पूछा गया था rishabh pant को लेकर, ये कर क्या रहे हैं टीम में, ये ये सवाल था।
जी। जी। बिल्कुल।
तो विराट ने कहा वही कर रहे हैं जो हम सब कर रहे हैं, ये टीम का हिस्सा है, देश के लिए खेल रहे हैं।
जी।
हाँ, लेकिन बल्ले से रन नहीं निकले, इसका मतलब ये नहीं है कि आप पंत को लेकर इतना बोलेंगे।
जी।
पंत एक मैच विनर है और मैं इनफैक्ट मुझे लगता है कि सभी लोग इस चीज से इत्तेफाक रखते होंगे कि जो देश के लिए खेल रहा है, जो क्रिकेटर, सवा सौ करोड़ की आबादी है और उसमें अगर देश के लिए कोई प्लेइंग इलेवन में मतलब शामिल होता है, उसका हिस्सा होता है, तो कहीं ना कहीं उसमें कोई काबिलियत जरूर है जिसने भारत की जर्सी पहनी।
जी। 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 देखिए, बिल्कुल, काबिलियत के बिना तो आप वहाँ तक पहुँच ही नहीं सकते, इसमें तो कोई दो राय है नहीं।
हम्म।
लेकिन देखिए, काबिलियत के सहारे अगर आप वहाँ तक पहुँचे तो आपको प्रदर्शन भी करना पड़ेगा। देखिए, यही लोग थे जो कल तक पंत के खिलाफ खड़े थे, यही लोग थे आज जो पंत के साथ में खड़े हुए हैं।
और अब साथ हो गए। स्टेडियम मुझे याद है धोनी धोनी के बदले पंत पंत से गूंज गया था चेन्नई का।
तो बिल्कुल, तो ये आपका परफॉर्मेंस बताता है कि आप किस लेवल पे जाना चाहते हैं। और देखिए अ, हर एक मैच में कहीं न कहीं आपको अपने आप को साबित करना पड़ता है, आपको फील्डिंग, आपको बैटिंग, आपको जो है आपका जो डिपार्टमेंट है उसमें कहीं न कहीं आपको बेहतर करना पड़ता है। और देखिए जिस तरह से पंत ने कैच भी छोड़ा उसकी भी आलोचना हुई कि भाई आप और बेह-, बेहतर कीपिंग कीजिए, वहीं उन्होंने रन किए।
नहीं हुई नहीं, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, सीखना तो बहुत है अभी,
हाँ वही बात है, वही उन्होंने रन किए क्योंकि दादा ने खुद कहा था कि भाई अगर धोनी की तरह आपको अपना नाम बनाना है तो कम से कम पंद्रह साल खर्च करने पड़ेंगे, धोनी एक दिन में धोनी नहीं बनता, तो ये तो बात तय है।
सीखना बहुत है
लेकिन जिस तरह से उन्होंने एंटरटेन किया है।
मुझे, लेकिन फिर भी नहीं लगता है सर कि पंद्रह साल अगर पंत खर्च करते हैं तो वो धोनी ही बन पाएंगे।
जी देखिए, बिल्कुल बिल्कुल, देखिए पंत का अपना अलग स्थान है, बिल्कुल इसमें भी कोई तुलना की बात नहीं होनी चाहिए।
हाँ, लेकिन उन जैसी छवि जरूर आ, आ पाएगी उनमें।
लेकिन हाँ, ये ज़रूर कहा जाएगा कि पंत का फॉर्म में आना मैं कहता हूँ team india के लिए बहुत सुखद है।
बिल्कुल बिल्कुल
और team india के जितने दर्शक हैं, जो, जो देखते हैं team india के मैचेस को, जितने उनके द-, चाहने वाले दर्शक हैं, फैंस हैं, पूरा देश उनका, अ, जिस तरह से मैचों को बेसब्री से इंतजार करता है, तो ऐसे में ज़रूर पंत को एक बड़ी, अ, पारी की भी मैं कहूँगा ज़रूरत है और शायद ये कटक में वो पूरी हो सकती है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बात करने के लिए इस पर। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि जो rishabh pant है, पंत की जितनी भी तारीफ की जाए कम है, क्योंकि दो मैचेस में अगर वनडे में आप देखें, पहला वनडे मैच में बहुत जल्दी शीर्ष क्रम गिरा, उसके बाद ने मिडिल ऑर्डर में मिलकर उन्होंने श्रेयस अय्यर के साथ एक सौ चौबीस रनों की साझेदारी की थी, यानी कि शतकीय साझेदारी थी वो। और उसके बाद सेकंड ओडीआई में भी उन्होंने चार छक्के तीन चौके लगाए और उनतालीस रन मारे सोलह गेंद में। अब लगता है कि वो लय में आ गए और तीसरा जो आखिरी उनका वनडे मैच है भारत बनाम वेस्ट इंडीज का, उसमें भी एक अलग ही छाप छोड़ेंगे rishabh pant. तो फिलहाल दीजिए इजाजत और देखते रहिए next9sports.